पूरे पटना को दुल्हन की भाती सजाया गया है श्री राम का आज जन दिवस पूरा पटना काफी उत्षाह के साथ मना रहा है चारो और जैश्री राम के नारे लगाये जा रहे हैं और देखे किस तरीके से पंडाल बनाया गया है अभी कुछी देर में यहां पर बिहार के सीम जो है सीम नितिश कुमार भी पहुँचेंगे और पुरा भव्वे आयोजन होगा कारेकरम का आयोजन होना है लगवग 45 जो सोभा यात्राएं हैं वो निकल गयाएंगी देखे जैश्री राम के दोश लगाये जा रहे हैं और पुरा पटना राम में दिखाई दे रहा है हमारे साथ कुछ लोग हैं कितनी खुशी है आज बहुत ज्यादा खुशी पूरे भारत वर्ष में हिंदूओं का सबसे महत्पूर पर्म है और हम लोग कापी हर्ष उलाही तरे कापी खुशी है आज भगवराम सी राम का दिन है इससे ज्यादा सोभाग साली दिन होई नहीं सकता हम लोग के लिए अब बार हर्ष की बात है कि हमारे भारत वर्ष में इस तरह की राम नम्मी पूरी जोस्ख्रोस के साथ मनाई जा रही है और हम सभी यूबा जैस्री राम में लीन है और बहुत बहुत ज्यादा मतलब अक्दी भाग है देखिए जो लोग हैं वो काफी खुष्ण को आपने हैं और तश्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं किस पकार से जो डाग बंगला चौराह से पूरा राम में हो गया है देखिए यहां पर सुरक्षा व्रवस्ता भी काफी तायनाद है किसी तरी की कोई घटना नहों इसको लेकर के सुरक्षा व्रवस्ता तायनाद कर दिया गया है और पूरा पटना राम में हो गया है जैस्री राम के नारे लगाए जा रहे हैं से चारों ओर रहा है तो नजर आ रहा है और यह आपका दिखा रहे हैं तश्वीर हम पटना के राम चोक यानि की टाक बंगला चोराहा से और देखे कुछी देर में यहाँ पर विहार के सीम नितिश्टमार भी पहुंचेंगे और उससे पहले जो लाइटिंग की तेयारी है लाइटिंग देखी कितना चाह हुआ है यहाँ पर और श्री राम के भक्त हनुमान माना जाता है कि हनुमान के सीने में श्री राम और माता सीता बसती है तो उसका यह द्रिश्ट दिखाया गया है देखे तश्वीरे देखे आप कितना मनोरम द्रिश्ट यहाँ पर दिखाई दे रहा है तो आपको तश्वीरे हम दिखा रहे हैं पटना के डाग बंगला चोरहा यानि राम चौक से और पूरा पटना राम में है तमाम अपडेट्स जो भी है हम देते रहेंगे निस परनेशन के माध्यम से धन्यवाद